Hello friends, welcome back to my YouTube channel. कैसे आप सारे लोग? I hope कि आप सारे लोग बहुत ही अच्छे से होंगे। और आज आप सभी के लिए बहुत ही कमाल के आइडियाज़, टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर के आई हूँ, जिन्हें अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपके घर में ढेरों जगह स्पेस बचने वाली है। साथ ही साथ आप उस आइटम का इतना अच्छा प्रयोग कर पाएंगे कि आपने शायद कभी सोचना, सोचा ना हो। अगर सोचा हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो देखने के बाद में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके की जो रजाई के कवर होते हैं, बहुत ही हल्की लाइट वेटेड होते हैं, जिनमें चैन लगी रहती है इस तरीके से। और जैसे ही सर्दियां ख़त्म होती हैं, जैसे कि समय जो समय चल रहा है ये वैसा ही समय है, तो फिर ये आता है कंबल कहाँ रखें, रजाई कहाँ रखें, इनको कहाँ स्टोर करें, बहुत सारे स्पेसेस चाहिए होता है। तो कुछ हम अपने बेड में रखेंगे, कुछ हम कहीं और रखेंगे, लेकिन इस तरीके के जो हमारे हल्के फुल्के कंबल होंगे, रजाई के कवर होंगे, तो इन्हें हम बहुत ही बेहतरीन तरीके से बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि हम इसमें क्या-क्या बना सकते हैं।
सबसे पहले हमें इस तरीके अभी मैंने इसको चार तरीके से लपेटा है।
तो कहीं मत जाइएगा, आज आप बहुत कुछ सीखने वाले हैं। तो मैंने अभी तो मैंने ये चार परत में इस तरीके से फोल्ड करा है।
फिर हमें क्या करना है कि जितना हमें चौड़ाई रखना हो उतना हमें इसको इस तरीके से फोल्ड कर देना है, इस तरीके से।
अब इसको हम थोड़ा सा लंबाई में फोल्ड करेंगे इसको। अगर आप चाहें, आपके पास जैसे ये नहीं है, नहीं यूज़ करना चाहते, तो अगर घर में फटी पुरानी चादर वगैरह रखी हुई है तो उनके उनसे भी आप इस तरीके से बना सकते हैं।
ये देखिए हमने इसको इस तरीके अभी लंबाई में फोल्ड कर लिया है। ऐसे करके अब हमें क्या करना है,
तो हमें इस तरीके से इसको रोल करना है, यानी कि जितना लंबा हमें रोल चाहिए हो उसी तरीके से इसको हमें रोल करना है। और बहुत ही सॉफ्ट है। अब मैंने लिया है एक चुन्नी, ये मैं यूज़ नहीं करती हूँ, रखी हुई है इस तरीके की चुन्नी। तो ये कई एक रंगों में है, मल्टी कलर में है, तो मैं इसी का इस्तेमाल कर लेती हूँ। आप कोई कपड़ा या चुन्नी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने चुन्नी को डबल फोल्ड करके लिया है और जो मैंने कंबल का फोल्ड किया है उसको इस तरीके से हम इसमें टाइटली करके इसमें हम फोल्ड कर देंगे इस तरीके से। तो देखिए ये बहुत ही अच्छी तरीके से फोल्ड हो चुका है। अब हमें इसके दोनों किनारे पर क्या करना है, आप किसी धागे से भी इसको बांध सकते हैं या ऊन से भी बांध सकते हैं, लेकिन सबसे आसान तरीका रहेगा इस तरीके की रबड़ बैंड को बांधने से। अगर आप नहीं रबड़ बैंड लाना चाहते या घर में ओल्ड रबड़ बैंड नहीं है तो फिर आप किसी मोजे का भी इस तरीके से कट कर सकते हैं। सर्कल में ही मोजे को कट कर सकते हैं, जैसे आपके जो ओल्ड सॉक्स पड़े हुए हों, बेकार हों, कटे फटे हों, उनका यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए कितना ही खूबसूरत सा इस तरीके से एक ये गाँव तकिया बन के तैयार हो गया है। आप चाहे इसको बेड में यूज़ करें या कभी-कभी बहुत सारे गेस्ट आ जाते हैं तो फिर हम उनको दूसरे पिलो कवर दे सकते हैं और इसको हम खुद भी यूज कर सकते हैं। तो चलिए अब देख लेते हैं कि इससे हम नेक्स्ट क्या बनाने वाले हैं। तो ये मैंने कंबल को लिया है और इतना मैंने फोल्ड किया है जितना मुझे इसकी चौड़ाई चाहिए। इसके बाद में इसको हम दोनों साइड से इसको फोल्ड करेंगे। एक बार इस तरीके से हाफ फोल्ड करेंगे और फिर हम दूसरी साइड से भी इसको फोल्ड कर देंगे। तो ये इस तरीके से इसका साइज़ हो जाएगा। तो इतना ही साइज़ इनफ है, इतना ही साइज़ अच्छा भी लगेगा बनाने में, नहीं तो फिर बहुत ही ज़्यादा हैवी हो जाएगा। तो इसको हमें स्क्वायर में इस तरीके से हमने इसको कर लिया है। अब हमें क्या करना है कि कोई भी आप चुन्नी ले लीजिए, जैसे कि मैंने ये चुन्नी ली हुई है इस तरीके से मेरे पास रखी हुई है, तो मैंने इस चुन्नी को लिया है। आप चुन्नी, कपड़ा, साड़ी कुछ भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फिर क्योंकि मैं दोहरा ही ले रही हूँ इसमें ताकि कंबल अंदर से नज़र ना आए, तो फिर इसको इस तरीके से डाल देना है और इसको पलटा लेना है, या पहले से आप नीचे चुन्नी बिछा लें, फिर आप उसके ऊपर भी इसको सेंटर पर रख सकते हैं। उसके बाद हमें क्या करना है, इस तरीके से हमें थोड़ा फोल्ड करके देखना है कि ये ठीक रहेगा या सेंटर है या नहीं है। तो इस तरीके से हमको आइडिया लग जाएगा। उसके बाद में हमें क्या करना है कि दोनों साइड से, अब हम इसको हटा देते हैं, दोनों साइड से हम पहले इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे। जब आप परमानेंट बना रहे होंगे तो आप सुई धागे से इसको अच्छे तरीके से सिलाई भी किनारों से इस तरीके से आप सिलाई भी इसमें कर सकते हैं। मैं अभी टेम्परेली आप सभी को दिखा रही हूँ, इसलिए मैं अभी इसमें सिलाई नहीं कर रही हूँ। उसके बाद में हमें दोनों किनारे वैसे ही फोल्ड करने हैं, यानी ट्रायंगल में। और हमें फिर क्या करना है कि ये जो हमने चौकोर बना के रेडी किया है, तो हम इसमें इस तरीके से रख देंगे। ये देखिए एक दूसरे के ऊपर, और यहाँ हम एक टांका लगा देंगे इस तरीके से। तो एक तो ये हो गया कि एक साइड में, अब हम ये बीच वाला करेंगे। तो इसके लिए हमें थोड़ा पहले से मोड़ लेना होगा। और यहाँ पर अगर हम इसको डेकोरेशन में यूज कर रहे हैं जैसे सोफे वगैरह पे, तो इस तरीके का अगर कोई मेरे पास ये हेयर बैंड का बो एक पड़ा हुआ था वो इस तरीके से है, और ये एक साड़ी पिन है, तो आप कोई भी चीज़ इस तरीके से लगा सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा सा ब्यूटीफुल सा आपका एक कुशन बन के रेडी हो गया है। आप इसको तकिया के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए एक और आइडिया देख लेते हैं कि हम क्या कर सकते हैं। तो हमें कंबल को, इसको आप किसी चद्दर वगैरह, फटे पुराने कपड़ों से भी, फटी पुरानी साड़ियों से भी आप इसको बना सकते हैं। तो हमें पहले इस तरीके से ऐंठ लिया था हमने, और ये ऐंठते हुए हम इसको गोल गोल सर्कल में घुमाते जा रहे हैं इस तरीके से।
एक हाथ से दबाते जाएँगे और इस तरीके से हम यहाँ पर इसको पिन अप कर लेंगे एक सेफ्टी पिन लगा करके। और जब आप परमानेंटली बनाएँगे तो आप इसके चारों साइड के राउंड से आप बड़े बड़े टाँके लगा करके इसको सुई धागे से कस सकते हैं ताकि ये निकले ना, जैसे कि अभी आप देख रहे हैं इसे उलटने पलटने में निकल रहा है। तो आप इसमें टाँके लगा के इसको अच्छे तरीके से सिक्योर कर सकते हैं। तो अब हमें क्या करना है, वैसे ही हमें कोई कपड़ा, चुन्नी, साड़ी जो भी हमें लेना है उसको हमें ले लेना है और इस तरीके से हमें जो हमने राउंड बनाया है उसमें रख देना है। अब मुझे बनानी है एक पोटली टाइप की, जैसे पोटली होती वैसे ही हमें इस तरीके से चारों साइड से ले लेना है और हमें बीच में एक रबड़ बैंड लगा देना है। दोस्तों, अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और प्यारा सा कमेंट भी करें अगर आपको ये वीडियो ज़रा भी यूज़फुल लगा है तो। अब इस तरीके से हम इसमें लगा देंगे रबड़ बैंड को दो राउंड में और आपके पास जैसे भी आप बांधना चाहो, जो भी करना चाहो। तो अब हमें क्या करना है कि हम कोई इसमें थोड़ा सा ये इस तरीके से अच्छा नहीं लग रहा है तो मैं इसमें से एक बड़ा साइज़ देख रही हूँ। तो एक बड़ा साइज़ देखने के बाद में हम ये जो किनारे से निकले हुए थे इनको हम इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। एकदम ये गोल टाइप का ऐसे लुक आ गया और हम सुई धागे की सहायता से इसको चारों तरफ़ से कर देंगे।
तब तक के लिए bye bye, take care, thank you very much. आपने अपना कीमती समय दिया।
तो देखिए बहुत ही प्यारा सा एक और आइटम तैयार हो गया है।
तो बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
आप इसे सोफे पे रखें, तकिए में रखें, सजावट के लिए रखें, बहुत ही सुंदर लग रहा है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।